हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे cut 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 cut. Hello friends, तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 8.1 के क्वेश्चन नंबर 4 के बारे में। वीडियो में अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को जरूर शेयर करें। चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट कर लेते हैं। क्वेश्चन में देखिए हमारे पास क्या है, 15 cot A is equal to 8 हमारे पास वैल्यूज गिवन है। तो सबसे पहले इसी को लिख लेते हैं, 15 cot A is equal to 8। यहाँ से क्या करते हैं हम कोट ए की वैल्यू निकालते हैं। तो कोट ए की वैल्यू क्या आएगी, देखिए इस 15 को उधर ले जाते हैं तो ये हो जाएगा 8 बाय 15। क्लियर स्टूडेंट्स? अब इसके बाद क्या करेंगे, देखिए हमें पता है कोट का फॉर्मूला क्या होता है, मैंने आपको पहले भी बताया था, आपने एक ट्रिक याद रखनी है, वो क्या थी, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। ठीक है, ये साइन कोस टेन, ये कोसिकेंट सीकेंट और ये कोट। तो हमारा कोट कहाँ पे आता है, यहाँ पे। तो कोट का फॉर्मूला क्या होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर। इसका मतलब क्या है, ये मेरा बेस है और ये मेरा परपेंडिकुलर है। तो मैं एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लेता हूँ यहाँ पे कुछ इस टाइप से। ठीक है, ये है मेरा ए, ये बी और ये सी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ए यानी कि हमारे पास एंगल नीचे ही रहेगा। ठीक है, जैसा हमने पहले लेक्चर में भी डिस्कस किया था। तो कोट का फॉर्मूला क्या होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो बेस कितना है हमारा 8 और परपेंडिकुलर कितना है हमारा 15। ठीक है, तो सबसे पहले हमें जो अननोन वैल्यूज हैं उनको निकालना पड़ेगा यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। तो सबसे पहले हम यूज करते हैं पाइथागोरस थ्योरम का, Pythagoras, Pythagoras theorem. Pythagoras theorem क्या कहती है, हाइपोटेनियस का स्क्वायर, ठीक है, इज इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, हाइपोटेनियस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। एसी की वैल्यू हमें निकालनी है, तो एसी का square as it is, A B की वैल्यू कितनी है मेरे पास 8 प्लस बी सी की वैल्यू मेरे पास है 15। तो ए सी स्क्वायर कितना आ जाएगा मेरे पास, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर प्लस फिफ्टीन को करेंगे 15 से टू टू फाइव। अब ये मेरे पास फाइनली क्या आ गया, देखो A C square is equal to, इसको जब प्लस करेंगे तो हमारे पास आएगा 5 और 4 9, 6 और 2 8, 289। इसके बाद क्या करेंगे, taking roots on both sides, दोनों साइड्स हम क्या लेते हैं, रूट लेते हैं। देखिए दोनों साइड्स रूट लेंगे तो ए सी का square is equal to 289 का भी रूट आएगा इस टाइप से। यहाँ से स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास ए सी की वैल्यू आ जाएगी 289 का रूट। इसके बाद हम क्या करेंगे, 289 के फैक्टर्स बनाएंगे। ठीक है, 289 के फैक्टर्स क्या होते हैं, देखिए कितने के टेबल पे जाएगा ये? तेरह, पंद्रह, सत्रह पे जाएगा ये। सत्रह कम सत्रह, सत्रह सत्तर एक सौ उन्नीस, सेवनटीन वन जा सेवनटीन। तो सेवनटीन को सेवनटीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो मेरे पास टू एटी नाइन आता है। तो हम इसको कैसे लिखेंगे, A C is equal to seventeen का स्क्वायर और ऊपर इसके रूट, स्क्वायर से रूट कट जाएगा तो ए सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवनटीन। ठीक है, तो मेरे पास हाइपोटेनियस की वैल्यू आ जाती है सेवनटीन। अब ये आपने इसके बाद क्या करना है, देखिए हमें निकालना है साइन ए और सीकेंट ए। अब साइन ए का फॉर्मूला क्या होता है, sine A is equal to, sine का फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। परपेंडिकुलर मेरे पास है बी सी, हाइपोटेनियस मेरे पास है ए सी। तो साइन ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बी सी कितना है मेरा फिफ्टीन अपॉन हाइपोटेनियस कितना है सेवनटीन। तो ये वैल्यू मेरी आ जाएगी साइन ए की। ठीक है, ऐसे ही सेम हम सीकेंट ए की वैल्यू निकाल सकते हैं। सीकेंट का फॉर्मूला क्या होता है, हाइपोटेनियस अपॉन बेस। तो हाइपोटेनियस कितना है मेरा ए सी और बेस कितना है मेरा ए बी। ठीक है, तो सीकेंट ए की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, ए सी कितना है मेरा सेवनटीन और ए बी कितना है मेरा एट। तो ये मेरी सीकेंट की वैल्यू हो जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ऐसे आपने क्वेश्चंस करने हैं, बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। सबसे पहले आपने ट्रायंगल्स बनानी है, ट्रायंगल बनाने के बाद उसके बाद जो अननोन साइड है जो आपको नहीं पता है वो आपने निकाल लेनी है। उसके बाद फाइनली फिर आपने पाइथागोरस थ्योरम लगानी है वो साइड निकालने के लिए। पाइथागोरस थ्योरम लगाने के बाद फिर आपने जो अननोन साइड्स है वो आपके पास आ जाएगी। फिर लास्ट में आपने क्या करना है, जो भी रिक्वायर्ड वैल्यूज़ हैं, जैसे हमारे पास साइन ए पूछा गया था, सीकेंट ए पूछा गया था, वो आप निकाल सकते हो, कोई मुश्किल नहीं है। ठीक है ना स्टूडेंट्स, तो आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें। वीडियो में नए थे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। पढ़ाई करते रहिए। All the very best.